हेलो डियर स्टूडेंट, तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं mere_dainik_jivan_mein_ayurveda_ki_upyogita। तो इस टॉपिक के ऊपर जो भी आपकी स्पीच कंपटीशन होने वाली है, भाषण प्रतियोगिता होने वाली है, तो आज की इस वीडियो में हम आपको भाषण बताएंगे और भाषण के साथ साथ बातें भी बताएंगे कि स्पीच आपको कैसे देनी है, क्या बात आपको लास्ट में बोलनी है, क्या स्टार्टिंग में बोलना है, जिससे कि आपकी जो है फर्स्ट पोजीशन आए और आप Prize भी जीते। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसी ही और टॉपिक्स के लिए। अगर आपको इसी टॉपिक के ऊपर निबंध चाहिए और अगर आपको इसकी स्पीच की Pdf चाहिए तो वो कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो वो भी हम आपको बताएंगे। उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना है, तो वीडियो को पूरा देखें। तो देखिए, सबसे पहले आपका जो टॉपिक है mere_dainik_jivan_mein_ayurveda_ki_upyogita। तो सबसे पहले आप स्पीच कैसे स्टार्ट करेंगे, तो देखिए, माननीय मुख्य अतिथि आदरणीय शिक्षकगण। तो अगर आप स्कूल कॉलेज में बोल रहे हो तो वहाँ पे आप अपने प्रिंसिपल्स को सबसे पहले गुड मॉर्निंग बोलेंगे, उसके बाद आप अपनी स्पीच तैयार करेंगे, ठीक है, स्पीच बोलेंगे। तो आप चाहे तो इसके ऊपर एक स्लोगन भी लिख सकते हैं। सबसे पहले स्लोगन से भी जो है स्पीच स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर दो तीन लाइन बोलने के बाद भी बीच में एक स्लोगन बोल सकते हैं। तो स्लोगन में क्या बोलना है वो भी हम आपको बताएंगे और स्पीच ख़त्म होने के बाद क्या बोलना है वो भी हम आपको बताएंगे। तो देखिए, जैसे यहाँ पे आपको आज हम यहाँ भारत के राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस मनाने के लिए एकत्रित हुए हैं, क्योंकि आपका जो स्पीच कंपटीशन है ये आयुर्वेदिक दिवस के ऊपर ही जो है मनाया जा रहा है, इसलिए ये आपके बीच में कंपटीशन कराया जा रहा है। तो आपको इसी लाइन से ही शुरू करना है। उसके बाद जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आयुर्वेद विश्व की सबसे प्राचीन चिकित्सा पद्धति है जो कि अनादि एवं शाश्वत है, ठीक है। तो आपको तीन चार लाइन उसके बारे में बोलनी है। उसके बाद आपको एक स्लोगन बोलना है आयुर्वेद से रिलेटेड ही। जैसे यहाँ पे हमने स्लोगन बनाया है, आयुर्वेद को अपनाने का लो संकल्प, स्वस्थ रहने का यही है विकल्प। तो देखिए स्टूडेंट, अंदर का जो मटेरियल होता है वो लगभग सभी बच्चों का सेम होता है, पर टिप्स होती है जिनसे आप मतलब अच्छी बना सकते हैं अपनी स्पीच। जैसे कि जब भी आप स्पीच दे रहे हो तो आपको एकदम कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आई कॉन्टैक्ट होना चाहिए। ये नहीं कि आप सामने जो है टीचर्स बैठे और आप स्पीच दे रहे हो और इधर उधर देख रहे हो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसकी प्रैक्टिस के लिए आप जो है मिरर के सामने यानी कि शीशे के सामने खड़े होकर स्पीच की प्रैक्टिस कर ले। इस स्पीच को आप जो है पेपर के ऊपर उतार सकते हैं और साथ में अगर आपकी इसकी Pdf चाहिए तो Pdf का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप हमारी वेबसाइट पर जाके भी सर्च कर सकते हैं एच सी राइटिंग पर। तो देखिए, उसके बाद ये पैराग्राफ में स्पीच बनाई हुई है और यहाँ पे देखिए बीच में स्लोगन भी ऐड कर रखा है, आयुर्वेद को अपनाओ बीमारियों को दूर भगाओ। तो ऐसे ऐसे छोटे छोटे स्लोगन आप बीच में बोलते रहेंगे, जैसे कि आपने एक पैराग्राफ बोल दिया आयुर्वेद के बारे में, ठीक है, उसके बाद में बीच में एक स्लोगन बोल दिया, उसके बाद फिर एक पैराग्राफ बोल दिया, तो ऐसे ही आपको बोलना है। उसके बाद लास्ट में आपको क्या लाइन बोलनी है, देखिए, तो लास्ट में एक पैराग्राफ आ जाएगा कि आज पूरे विश्व में असम्यक जीवन पद्धति के कारण नित नई बीमारियों को प्रादुर्भाव हो चुका है। तो इसमें आपको आयुर्वेद के बारे में ही बताना है कि आयुर्वेद के क्या फ़ायदे होते हैं, क्या महत्व होते हैं। तो आप अपनी तरफ से भी इसमें लाइन ऐड कर सकते हैं, बस जो जो टिप्स मैं बता रही हूँ उनको आप जो है ज़रूर फॉलो करना, ठीक है। उसके बाद आपको लास्ट वाले पैराग्राफ में इसके जो हमारे जीवन में इसका जो प्रभाव होता है वो बताना है, ठीक है, कि क्यों ज़रूरी है, क्योंकि जो है इससे जो है स्वस्थ शरीर का निर्माण किया जा सकता है और जब शरीर स्वस्थ होगा तो तभी एक स्वस्थ राष्ट्र की नींव रखी जाती है। उसके बाद देखिए, अगर आप किसी भी टॉपिक के ऊपर स्पीच बोलते हैं तो सबसे लास्ट में आपको बोलना है, आपने स्पीच दे दी उसके बाद आपको बोलना है अब मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए दो शब्द भारतीय नागरिकों के लिए कहना चाहूँगी, ठीक है, या फिर जो आपके सामने बैठे हैं उनके लिए। फिर लास्ट में आपको एक स्लोगन बोलना है, आयुर्वेद द्वारा सजाओ जीवन में नए रंग, इसे अपनाकर पाओ स्वस्थ उमंग। तो देखिए यहाँ पे ऐसे आप बोल देंगे, उसके बाद धन्यवाद बोल देंगे तो आपकी स्पीच जो है कंप्लीट हो जाएगी। तो स्टूडेंट, आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोज़ के लिए। अगर आपको इसी टॉपिक के ऊपर निबंध चाहिए, इसकी Pdf चाहिए तो सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप जो है Pdf ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching.